नमस्कार, मैं Pawan Kushwaha S W twenty four news channel के तमाम दर्शकों का हमारे खास कार्यक्रम विशेष में स्वागत करता हूं। आज रामनवमी का महापर्व है। विशेष में आज हम बात करेंगे दुनिया को मर्यादा और त्याग का पाठ पढ़ाने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम राम की। हिंदू धर्म के आधार स्तंभ और त्याग की प्रतिमूर्ति भगवान श्री राम का जन्म देश भर में चैत्र माह की नवमी को रामनवमी के तौर पर बड़े धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है।
त्रेता युग में सरयू नदी के तट पर बसी अयोध्या नगरी के यशस्वी राजा दशरथ और रानी कौशल्या के घर राम का जन्म हुआ। राम ने भाइयों के रूप में लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न को पाया। जनक नंदिनी सीता से विवाह संपन्न हुआ। भगवान विष्णु के अवतार के रूप में भारतवर्ष की पवित्र भूमि पर असुरों, राक्षसों के अत्याचार से साधु संत तपस्वियों को मुक्त कराकर धर्म की स्थापना की।
भगवान राम का संपूर्ण जीवन मानव मात्र को आदर्श और शिक्षा देने वाला रहा। राम का जब राज्याभिषेक होने वाला था, उस समय पितराज्ञा से उन्हें वनवास जाना पड़ा। पिता की आज्ञा को राम ने सहर्ष स्वीकार कर लिया।
पिता और परिवारजनों से द्वेष नहीं रखते हुए वनगमन को चले गए। उस भारी विपत्ति में भी विचलित नहीं हुए और चौदह वर्ष कठिन वनवास स्वीकार कर लिया। राम ने वनवास में कई विपत्तियों का सामना कर बड़े धैर्य से राक्षस राज रावण का वध कर असत्य पर सत्य की विजय का संदेश देकर धरती को असुरों से मुक्त कर दिया।
राम पर पिता दशरथ का ऐसा भरोसा कि दशरथ जी कहते थे, समुद्र अपनी सीमाओं को तोड़ सकता है, हिमालय अपने शीतलता को छोड़ सकता है, मगर राम पिता की कही गई बात का उल्लंघन कर दे ऐसा कभी हो ही नहीं सकता। मारीच राम की भव्यता और उदारता का वर्णन करते हुए कहते हैं, राम के किस गुण का वर्णन करूं, उत्कृष्ट प्रजापालक राजा के रूप में या श्रेष्ठ योद्धा के रूप में, या फिर विपत्ति में भी विचलित नहीं होने वाले संत पुरुष के रूप में करूं। स्वार्थ त्याग की पराकाष्ठा कहे जाने वाले राम के लिए कहते हैं, पुत्र हो तो राम जैसा, राजा हो तो राम जैसा, भाई हो तो राम जैसा, मित्र हो तो राम जैसा, और यहाँ तक कि शत्रु हो तो भी राम जैसा। राम का संपूर्ण जीवन मानव मात्र के लिए आदर्श स्थापित करने वाला रहा है।
राम के जीवन में कुटुंबी, सामाजिक, नैतिक, राजकीय व्यवस्था के आदर्श गुण सिखाए हैं। तो मर्यादा में रहकर भी पुरुष उत्तम कैसे रह सकता है, यह भी राम के जीवन से ही हमें सीखना चाहिए। रघुकुल नंदन राम की महिमा भारतवर्ष में आज भी ऐसी है कि जो ग्रामीण जन मिलते हैं आपस में राम राम या जय श्री राम या यह कहकर अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं तो राम राखे उसे कौन चाखे, और प्रभु विश्वास पर चलने वाला मानव कार्य या संस्थान के लिए राम भरोसे चल रहा है।
या घट घट में राम बसता है, ऐसे शब्द भारत में पवित्र भूमि पर प्रचलित है।
साथ ही रघुकुल नंदन की कीर्ति ऐसी कि सुव्यवस्थित और संपन्न राज व्यवस्था के लिए रामराज्य शब्द पर्याय हो गया है। इस तरह राम भारतीय जनमानस के जीवन व्यवहार में समा गए हैं। राम जब राजकुमार थे तब राम राम थे और जब वनवास से लौट कर आए तो राम मर्यादा पुरुषोत्तम राम हो गए। राम मानव मात्र को प्रेरणा और प्रोत्साहन देने वाले, सागर जैसे गंभीर, आकाश जैसे विशाल और हिमालय जैसे उदार है। राम के गुणों और विचारों का अनुसरण कर मानव खुद ब खुद राम हो जाए। तो यह था हमारा खास कार्यक्रम विशेष, और मिलते हैं ऐसे ही किसी खास उत्सव के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।